एलजीबीटीक्यू के रिश्ते जब अपराध नहीं रहे तो फिर ऐसी शादियों पर रोक कब तक लगी रहेगी? समलैंगिक शादियों को मंजूरी मिलेगी या नहीं? K Sun Prasad म समलैंगिक कानूना शादी सुनवाई के दौरान सुप्रीम कोर्ट ने केंद्र सरकार को नाट्स जारी कर जवाब अपराध की श्रेणी से बाहर किए जाने के बाद से हा समलैंगिक शादी को मंजूरी देने की मांग शुरू हो चुकी थी। इसको लेकर दिल्ली और केरल हाईकोर्ट में नौ अर्जियां पहले से पेंडिंग हैं और अब सुप्रीम कोर्ट में दो अन्य गे कपल ने अर्जी दाखिल कर कहा है कि स्पेशल मैरिज एक्ट में इसके लिए प्रावधान होना चाहिए। इसके बाद अब इस बात को लेकर बहस फिर तेज हो गई है कि क्या एलजीबीटीक्यू लेस्बियन, गे, बाइसेक्सुअल और ट्रांसजेंडर व क्वीर की आपसी शादी की मान्यता स्पेशल मैरिज एक्ट के तहत मिलनी चाहिए। क्या स्पेशल मैरिज एक्ट को जेंडर न्यूट किया जाना चाहिए? अब मामला सुप्रीम कोर्ट के सामने है तो इन सवालों पर आने वाले दिनों में बहस होनी तय है। राजेश चौधरी दाखिल करन का कहा, क्या है मौजूदा याचिका? सुप्रीम कोर्ट में गे कपल समलैंगिक पुरुषों ने अर्जी दाखिल कर कहा है कि होमोसेक्सुअल शादी को स्पेशल मैरिज एक्ट के तहत मान्यता दी जाए। याचिकाकर्ता सुप्रियो चक्रवर्ती और अभय डांग की ओर से कहा गया है कि वे एक कपल की तरह रह रहे हैं और अपने रिलेशनशिप की नौवीं सालगिरह के मौके पर शादी करना चाहते हैं। उनके रिलेशनशिप को पेरेंट्स का आशीर्वाद प्राप्त है। को याचिकाकर्ता ने कहा है कि स्पेशल मैरिज एक्ट लिंग के आधार पर भेदभाव करता है और यह विधान। याचिकाकर्ता ने कहा है कि सुप्रीम कोर्ट ने हमेशा अंतर्जातीय और अंतर्धर्म की शादी को प्रोटेक्ट किया है। पसंद की शादी हर आदमी का अधिकार है। संवैधानिक विकास के रास्ते में समलैंगिक शादी भी एक सतत प्रक्रिया है। एक और याचिका नवतेज सिंह जौहर समलैंगिकता अपराध नहीं से संबंधित जजमेंट और निजता के अधिकार से संबंधित केस में सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि एलजीबीटीक्यू को समानता के साथ गरिमा और निजता बनाए रखने का भी अधिकार है। सुप्रीम कोर्ट में एक अन्य याचिका भी इससे संबंधित दाखिल की गई है, जिसमें एलजीबीटीक्यू कम्युनिटी के लोगों की शादी की मान्यता को लेकर गुहार लगाई गई है। आर कहा गया है कि हर इंसान को पसंद की शादी का समलैंगिकता को अपराध से बाहर करने के फैसले में कोर्ट ने कहा था कि नैतिकता के पर्टे से किसी को संवैधानिक अधिकारों से वंचित नहीं किया जा सकता। अधिकार है। इस याचिका में याचिकाकर्ता ने कहा है कि स्पेशल मैरिज एक्ट एक सेकुलर कानून है, जिसमें दो अलग अलग धर्म के लोगों को बिना धर्म बदले शादी का अधिकार है। इसे जेंडर न्यूट भी किया जाना चाहिए। स्पेशल मैरिज एक्ट उन्नीस सौ चौवन के तहत शादी के प्रावधान के मुताबिक लड़का और लड़की का सिर्फ बालिग होना जरूरी है, यानी we don't we lawn. Bengaluru में पिछले साल निकली एलजीबीटीक्यू परेड परेड। लड़की की उम्र कम से कम 18 साल और लड़के की उम्र कम से कम 21 साल होनी चाहिए। वे किसी भी धर्म के हो सकते हैं, यानी लड़का और लड़की अगर अलग अलग धर्म के हैं तो उन्हें शादी करने के लिए धर्म बदलने की जरूरत नहीं है। निजता के मूल में सुप्रीम कोर्ट ने पाँच साल पहले निजता को मौलिक अधिकार माना और कहा था कि सेक्सुअल ओरिएंटेशन निजता का महत्वपूर्ण अंग है। सुप्रीम कोर्ट ने 24 अगस्त 2017 को कहा था कि निजता का।
अधिकार मौलिक है। निजता के मूल में व्यक्तिगत घनिष्ठता, पारिवारिक जीवन, शादी, प्रजनन, घर, सेक्सुअल ओरिएंटेशन सब कुछ है। इसके बाद 6 सितंबर 2018 को सुप्रीम कोर्ट का एक और फैसला आया, जिसके मुताबिक बालिगों के बीच सहमति से बनाया गया समलैंगिक संबंध अपराध नहीं रहा। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि एक सौ अट्ठावन साल पुराने इस कानून के कारण एल जी बी टी, लेस्बियन, गे, बाइसेक्सुअल और ट्रांसजेंडर समुदाय के लोग तिरस्कृत हुए हैं। धारा माइनस तीन सौ सतहत्तर का उक्त प्रावधान गरिमा के साथ जीने के अधिकार का उल्लंघन करता है। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि सेक्सुअल ओरिएंटेशन बायोलॉजिकल तथ्य है, इस वजह से किसी भी तरह का भेदभाव संवैधानिक अधिकार का उल्लंघन होगा। बाहर करने के दौरान जो अहम टिप्पणियां हुई थीं, वे मानूद समझ संवैधानिक लोकतंत्र तब काटना कहीं था कि स्वधानक लाकत का उद्देश्य यह है कि सामाजिक परिवर्तन सकारात्मक और तार्किक होना चाहिए। राज्य और न्यायपालिका से उम्मीद की जाती है कि वे समाज की विविधता वाली प्रकृति के संरक्षित करें और जो लोग अल्पसंख्यक हैं उनके अधिकारों को प्रभावित न होने दें। सामाजिक नैतिकता का पर्दा डालकर किसी को भी उसके संवैधानिक अधिकारों से वंचित नहीं किया जा सकता। गरिमा के साथ जीने का अधिकार मानवाधिकार है। इसके बिना बाकी सारे अधिकार बेमानी हैं। इस अधिकार के तहत किसी को चुनने का अधिकार शामिल।